इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार पॉल्टेक्निक में कौन-कौन से टॉप 10 में कॉलिजेस हैं, केंपस प्लेस्मेंट कैसा है, रैंकिंग कितनी है, तो कुल मिला जो लाग कि टॉप 10 जो की सबसे ज़्यादा स्टुडेंट जो की पॉल्टेक्निक करना जाते हैं, सबसे पहले नंबर पर आते हैं, तो आपको देखनों के मिलता है गौवर्मेंट पॉल्टेक्निक पटना तेरह, पूरे बिहार में सबसे ज़्यादा पॉल्टेक्निक का कॉलेज है, गौवर्मेंट पॉल्टेक्निक करने की सोच रहे हैं, तो इस कॉलेज को सबसे पहले भरेंगे, इसमें कितने ब्रांचे से, कौन कौन से, कितनी सीटे हैं, मैं अलग वीडियो बना के पहले ही दे चुका हूँ, आप नहीं देखे हैं, तो देख सकते हैं, ठीक हैं, सेकिन नंबर पे पटना कहीं, एक और कालेज है, गौवर्मेंट पॉल्टेक्निक पटना 7, जो की पटना 7 और पटना 13 अंतर क्या है, यह न्यू गौवर्मेंट पॉल्टेक्निक है, इसकी बिल्डिंग न्यू है, और यह अलग है, एक ही नहीं समझना, 13, यह इसलिए रखा गया क्योंकि वहां का पिन कोट 13 है और यहां का लाश्ट में सेवे ने इस वज़े से नाम अलग-अलग है क्योंकि कॉलियस अलग-अलग है तीसरे नमबर पर जो कॉलिज आता है गॉवर्मेंट पॉल्टेक्निक मुझा परफूर यहां भी सेलेक्शन काफी अच्छा होता है पहाई के मामले में भी अच्छी है तीसरे नमबर पर रैंकिंग है मुझा फरफूर की चोथे नमबर पर आप बात करेंगे गॉवर्मेंट पॉल्टेक्निक वैसाली वैसाली आप सेम टू सेम इसी तरह नोट कर लिजे अगर आपको लिश्ट बनाना भी हो तो कोसिज करना इन ही कॉलेज में आपका एंडविशन हो जाए तीसरे नमबर पर मुझाफर फूर चोथे पर वैसाली पाच्वे नमबर पर भागलपूर का है बहुत अच्छा कॉलेज है यह तो एकदम आपको मिल जाये तो समझ लो सबसे बेस्ट कॉलेज में आ चुके हो ठीक है और छट चना है by बढर्वनि ही रखा गया है नौले नमबर पर गोर्ण्ट पॉल टेखनिक च्छपरा है और लास्ट में स्थेन नमबर कि अगर आप बात करें तो गवर्मेट्स पॉली तेकनिक गया गया भी अच्छा कॉलेज है आपको पता है बिहार पॉल टेकनिक में लगवग 42 गॉर्मेंट पॉल टेकनिक कॉलेज है और सीट भी कितने है मैंने ये भी बताया है आपको जिस भी टॉपिक पे वीडियो चाहिए गाईस आप उस टॉपिक को लिखने के बाद लास्ट में बा सब्सक्राइब नहीं किया है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करेंगे और एक बात इंफॉर्मेशन है आपके लिए नए सेशन की तयारी करवाना स्टार्ट कर दिया गया जिस भी स्टूडेंट को कोई भी दिक्कत हो इस नंबर पे आप वाटसप कर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा